क्या आप जानते हैं कि घर में दिये जाने वाले LPG connection के साथ insurance भी दिया जाता है और क्या आपको पता है कि Nokia के phone का switch on करते वक्त दिखने वाले ये दो हाथ किसके होते हैं होर तो और क्या आपको पता है कि इंडिया note पर छपे गान्दी जी की photo कब और कहा ली गई थी आए जानते हैं गैस cylinder तो आपके घर में हो गई लिकिन क्या आपको गैस cylinder से जुड़ी एक खास बात पता है दोस्तों हर LPG cylinder के connection के साथ insurance भी मिलता है जी हाँ ये बिलकुल सच है इस insurance के बदले में किसी भी तरह की दुरगटना के case में आपको मुआफ़जा मिलता है और ये facility पाइब LPG वाले connection के लिए भी available है दोस्तों कहते हैं कि जो चीज जितनी कम होती है वो उतनी ही कीमती और महंगी होती है same rule gold यानि सोने पर भी apply होता है लेकिन दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि अर्थ पर मौझू समंदर में इतना gold है कि उससे अगर पूरी दुनिया के सभी लोगों में बाठ दिया जाए तो सब के हिस्से में एक एक किलो सोना आएगा लेकिन ऐसा करने के लिए परिशानी ये है कि ये सोना समंदर के अंदर बहुती छोटे-छोटे हिस्सों में घुला हुआ है जिसे बाहर निकालना almost impossible है इंडिया की currency पर महात्मा गांधी जी का फोटो लगा हुआ होता है दोस्तों, नोकिया को इंडिया का सबसे मशूर फोन कहना गलत नहीं होगा पुराने जमाने में सभी को इस फोन को खरीदने की डिजायर हुआ करती थी पर क्या आपने कभी सोचा है कि नोकिया के फोन को switch on या off करते वक्त ये दो हाथ किसके होते हैं चलिए हम आपको पताते हैं दरसल दोस्तों, इसमें से एक हाथ मार्था स्टीवर्ट नाम की लेडी का है और दूसरा जैकरी जॉनसन नाम का एक बच्चा है खेर अब तो ये लोग बहुत बड़े हो गए होंगे लेकिन इनके ये हाथ आज भी पूरे वर्ल्ड में लोगों के बीच बहुत मशूर है दोस्तों ये तो आपने बच्पन से सुना होगा कि हमें बीच नहीं खाने चाहिए क्योंकि वो काफी नुकसान दायक होते हैं लेकिन हमारे बड़े होने के साथ हमें पता चलता है कि हर एक बीच को गलती से खा लेना नुकसान दायक नहीं होता लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि एपल की बीच सच में बहुत ही जहरीले होते हैं जी हाँ, ये बिलकुल सच है दरसल एपल की बीच में साइनाइड होता है, जो एक किसम का जहरीला केमिकल होता है, जो आपको बहुत नुकसान पहुंचा सकता है. लेकिन दोस्तों क्योंकि ये बीच बहुत छोटे हैं, इसलिए इसका जहर आपके शरीर में बहुत सारे बीच खाने के बाद ही फैलता है. अब इसका ये मतलब नहीं हुआ कि आप बीच को खा खा कर चेक करें. दोस्तों, इनसान को एनिमल की कैटेगरी में ही काउंट किया जाता है, लेकिन इनसान हर एक एकस्पेक्ट में दुनिया के बागी जानवर उससे बहतर है. जैसे हम सभी को पता है कि चीता इस दुनिया का सबसे तेज दोडने वाला जानवर है. लेकिन दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि चीता एक पर्टिकुलर टाइम तक भागने के बाद ठक जाता है, लेकिन इनसान बिना ठके चीते से भी ज़़दा तेज और ज़दा देर तक भाग सकता है. लेकिन उसके लिए कई सालों की ट्रेनिंग भी होना ज़रूरी है. इनसान की ये क्वालिटी ही फिर से इनसान को दुनिया के बाकी एनिमल्स से बहतर और सुपीरियर बनाती हैं. दोस्तों इन्डिया में तो बच्चों के बड़े होने के बावजूद भी बच्चे अपनी मा से जूते चपल तक से पिटते हैं. लेकिन क्या आप एक ऐसे देश के बारे में जानते हैं, जहाँ पर 16 साल से कम उमर वाले बच्चों को चाटा मारना तक बैन है. जी हाँ दोस्तों, स्कॉटलेंड में 16 साल से कम उमर तक के बच्चों को थपड मारना ओफिशियली बैन है. ये रूल पैरेंट से लेकर टीचर तक सभी पर लागू होता है. स्लैप यानि थपड को बैन करने वाला स्कॉटलेंड एकलोता और सबसे पहला देश है. गर्मियों में या बरसात के मौसम में मच्चर तो सभी को काटते हैं. लेकिन क्या आपको पता होता है कि आखिर आपको किसी मेल मच्चर ने काटा है या किसी फीमेल मच्चर ने, आपको सुनने में जरूर अजीब लग रहा होगा. लेकिन दोस्तों आपको जानकर हैरानी होगी कि इंसानों को हमेशा सिर्फ female मच्छरी काटती है क्योंकि दोस्तों सिर्फ female मच्छरी खून पी सकते हैं और male मच्छर सिर्फ मीठा liquid पीना पसंद करते हैं और तोर दोस्तों एक female मच्छर अपने वज़न से तीन गुना जादा खून पी सकती है Lenovo Company का नाम आपने उसके अच्छे products की वज़े से सुनाई होगा लेकिन क्या आप Lenovo Company के CEO Yang Yang King के बारे में जानते हैं? दोस्तों CEO Yang एक बहुत बड़े philanthropist हैं जिसका सबूत उन्होंने साल 2012 में अपने बोनस को lower level के employees के बीच बाट कर साबित कर दिया था साल 2012 में Yang को 25 करोड का बोनस मिला था जिसे उन्होंने अपनी ही company के सभी lower level के employees के बीच बाट दिया था लेकिन क्या आप जानते हैं? कलर टीवी के invention से एक और चीज में बहुत बड़ा बदलाव आया है दरसल दोस्तों एक study से पता चला है कि जब black and white टीवी था तब 100% लोगों को सिर्फ black and white ही सपने आते थे लेकिन कलर टीवी आने के बाद लोगों को सपने भी colorful दिखने लगे आज के जमाने में सिर्फ 9% लोगों को ही कभी-कभी black and white सपने आते हैं fruits तो हमेशा सही healthy रहने के लिए जरूरी होते हैं लेकिन क्या आपको पता है एक fruit ऐसा भी है जो आपके लिए कभी जहर भी बन सकता है दरसल दोस्तों अगर आप दवाई खाने के बाद अंगूर खा लेते हैं तो ऐसा करना बहुती खतरनाक और नुकसान दायक होता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जब आपका liver दवाईयों को breakdown करता है तो grapes के minerals दवाई से mix होने के बाद side effects कर सकते हैं जिससे ultimately body पर negative effect पड़ता है इंसानों के बारे में आपने सुना होगा कि वो left-handed या right-handed है लेकिन क्या आप किसी ऐसे जानवर के बारे में जानते हैं जिसकी पूरी प्रजाती ही left-handed होती है दोस्तों polar bear एकलोता ऐसा जानवर है जिसकी पूरी प्रजाती ही left-handed होती है polar bear हर काम को करने के लिए अपने left-hand को ही prefer करते हैं हो और तो और आज तक ऐसा एक भी पोलर बेर नहीं देखा गया है, जो राइट हेंडड हो. आज के मॉडरन जमाने में हर एक छोटी सी चीज का भी advertisement टीवी पर देखने को मिल जाता है, लेकिन क्या आप नहीं कभी सोचा है कि expensive sports car का advertisement टीवी पर क्यों नहीं आता है? दरसल दोस्तों, ऐसा इसलिए होता है, क्योंकि expensive sports car को manufacture करने वाली companies का मानना है, कि जो भी लोग टीवी देखने में अपने वक्त को बरबात करते हैं, वो sports cars कभी नहीं खरीच सकते. इसलिए टीवी पर add देना उनके लिए एक बेकार की चीज़ है. लोगों के शरीर पर बहुत सी जगों पर तिल होते हैं, कुछ तिल वक्त के साथ उबढ़ने लगते हैं, तो कुछ तिल जनम से ही लोगों के शरीर पर होते हैं. लोग शरीर पर बने इन तिलों के बहुत से मतलब निकालते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं, 1880 में लोगों को तिल का इतना क्रेज हो गया था कि लोग लैदर के बने नकली तिल लगाया करते थे उस वक्त लोगों को तिल वाले लोग ज़्यादा खूपसूरत लगते थे इसलिए लोग सुन्दर और कूल दिखने के लिए नकली तिल लगाते थे इंसान की जिंदगी में दोस्ती की बहुत इंपोर्टेंस होती है लोग अपनी दोस्ती के लिए कुछ भी करने को तयार हो जाते हैं लेकिन क्या आप जानते हैं? काउ यानि गाए भी अपनी दोस्ती को बहुत इंपोर्टेंस देती है काउस के best friends भी होते हैं, अगर गाय को उनके दोस्तों से अलग कर दिया जाता है, तो वो अक्सर depression में भी चली जाती हैं, जिसके बाद उनकी milk productivity भी कम होने लगती है, और तोर हर इलाके की गाय की बोली भी अलग होती है, जो अपनी आवाज अलग-अलग तरह से निकालती है। इस दुनिया का सबसे बड़ा अंडा माना जाता है, बलकि ostrich का अंडा बाकी बट्स के अंडे से ज़्यादा मजबूत भी होता है, जिसको तोडने के लिए drill करना पड़ता है। जिससे ultimately पीने वाले को नुकसान होगा, इसलिए bottle पर expiry date लिखी जाती है, बलकि consumer law के मताबिक भी हर product पर expiry date लिखना mandatory है। अगे भी ऐसी amazing videos देखना चाहते हैं, तो please हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके all notification bell को on कर दो, ताकि हमारी फीचर वीडियो का notification सबसे पहले आपके पास आए। तो तिल देन कीप लर्णिंग, कीप ग्रोइग!